नमस्कार to all, this is chef Gagan और आज हम बनाने जा रहे हैं रसम पाउडर। तो रसम पाउडर के लिए जो भी हम लोग मसाले यूज़ करेंगे उनको अलग-अलग रोस्ट करेंगे या कुछ बैचेस में भी रोस्ट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए धनिया सूखा चार बड़े चम्मच, चना दाल एक बड़ा चम्मच, तुअर दाल या अरहर दाल एक बड़ा चम्मच, उड़द दाल एक बड़ा चम्मच, जीरा एक छोटा चम्मच, मेथी एक छोटा चम्मच, काली मिर्च एक छोटा चम्मच, रेड चिल्ली तीन नंबर, हींग दस ग्राम। तो सबसे पहले हम लोग धनिया को रोस्ट करेंगे। जो चिल्ली है उसको आप स्पाइसीनेस के हिसाब से थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं। तो ये देखिए हमारा धनिया ऑलमोस्ट रोस्ट हो गया है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल के रख लेंगे। अब हम करेंगे दालों को रोस्ट। तीनों दालों को हम लोग एक साथ रोस्ट करेंगे क्योंकि इनका रोस्टिंग का जो टेम्परेचर है, टाइम है, वो सेम होता है। तो हमने चना दाल, तुअर दाल और उड़द दाल तीनों को एक साथ रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करने के टाइम पे आप इसको थोड़ा सा चबा के देख सकते हो, क्रंचीनेस हो जाता है तो मतलब पक गई है। तो ये होगी अपनी मेथी। मेथी के साथ हम लोग डालेंगे ड्राई रेड चिलीज़, काली मिर्च और जीरा। हम चारों मसालों को एक साथ रोस्ट कर लेंगे। इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए जल ना जाए। ये देखिए कलर चेंज हो गया है, हमने इनको भी निकाल लिया है। तो हमारे सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इनको करेंगे पाउडर। तो धनिया, धनिया के बाद हमने डाली है तीनों दालें, दाल के बाद जो बाकी के बचे चार मसाले हैं वो, और हींग, सबको एक साथ हम लोग ग्राइंड कर लेंगे। तो ये आपका पाउडर रेडी हो गया है। इस पाउडर को आप लोग ड्राई किसी भी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, महीनों चल सकता है। तो thank you so much for watching. Will see you again with the recipe of rasam tomorrow. Bye bye.